राजस्थान की महिलाएं आज बन रही हैं स्वावलंबन की मिसाल और उनके योगदान से प्रदेश हो रहा है उन्नत, अग्रसर और खुशाल क्योंकि विश्म भौगॉलिक परिस्थितियों और जलवायू परिवर्तन के प्रतिकूल असर के बावजूद भी, राजस्थान सरकार ने वाटरशेड पर योजनाओं से बतल दी है महिलाओं की जिन्दगी। बारिश के पानी को एनिकट, जोहर, तालाब, नाड़ी, फाम पॉंड, मिट्टी के बांध भना कर रोका गया है जगा-जगा। जिससे आसान हुई है फसलों वबश्वों के लिए पानी और शुद्ध पे जलकिया पूरती। और आसान हुआ है महिलाओं का जीवन। अब खेत में ही टाका बन जाने से सिर्पर मटका ढोकर मीलों सफर करने की मुसीबत से महिलाओं को मिल चुकी है मुक्ती। फसलों के लिए पानी की उपलब्धता के कारण अब महिलाओं खेतों में उगा रही है सबजिया। गाओं के चारा गाहा अब लगे है लहलाहाने और घास के अच्छे बीजों की बवाई से पश्वों को मिलने लगा है हरा चारा। जल संग्रहन पर योजनाओं का ही असर है कि अब महिलाओं गाओं की पंजर भूमी पर फल दार पेड लगाने के लिए आ रही है आगे। इससे उनको मिल रहे है रोजगार और रामदनी के नए अफसर। फलों की अच्छी पैदावार से बढ़ रहा है मुनाफा और साथ ही फलों से अनेक उत्पात बनाकर बेचने से जीवन स्तर हो रहा है पहतर। महिलाओं को रोजगार के लिए दी जा रही है ट्रेनिंग साथ ही छोटे उद्योग शुरू करने में सहयोग राशी देकर की जा रही है मदद। ऐसे ही अनेक प्रयासों से जल संग्रहन योजनाओं ने बदला महिलाओं का संसार और राजस्थान में महिला सशक्तिकरण का सपना हुआ साकार। ग्रामीन विकास एवं पंचायती राजविभाग राजस्थान द्वारा जल हित्मे प्रसारित।